नमो नमः। सावन के महीने में बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक भगवान वैद्यनाथ का आज हम आपको श्लोक बताने जा रहे हैं। वैद्यनाथ मंदिर भारतवर्ष के झारखंड राज्य के देवघर नामक स्थान में स्थित है। यह एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। शिव का नाम वैद्यनाथ भी है, इस कारण लोग इसे वैद्यनाथ धाम से भी जानते हैं। यह एक सिद्धि पीठ है, इस कारण इस लिंग को कामना लिंग भी कहा जाता है। चिकित्सा, उपचार, प्रकृति और स्वास्थ्य के देवता ज्योतिर्लिंग स्वरूप इसे रावण ने स्थापित किया था। श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की शॉर्ट में पहले कथा बताते हैं, फिर आपको श्लोक और उसका अर्थ बताएंगे। एक बार रावण ने हिमालय पर जाकर भगवान शिव का दर्शन प्राप्त करने के लिए बड़ी घोर तपस्या की। उसने एक एक करके अपना सिर काटकर शिवलिंग पर चढ़ाना शुरू कर दिया। इस प्रकार अपने नौ सिर वहां काटकर चढ़ा दिए। जब वह दसवां और अंतिम सिर काट कर चढ़ाने के लिए तैयार हुआ, तब भगवान शिव अति प्रसन्न होकर और संतुष्ट होकर उसके सामने प्रकट हो गए और उसे ऐसा करने से रोक दिया। उसके नौ सिर भी पहले की तरह जोड़ दिए और अत्यंत प्रसन्न होकर उसे वर मांगने को कहा। रावण ने वर के रूप में भगवान शिव से उस शिवलिंग को अपनी राजधानी लंका ले जाने की अनुमति मांगी। भगवान शिव ने प्रसन्न होकर उसे वरदान दे दिया, लेकिन एक शर्त भी उसके साथ लगा दी, यदि रास्ते में कहीं इसे रख दोगे तो यह वहीं पर अचल हो जाएगा, मतलब उस जगह से फिर उठा नहीं सकोगे। रावण इस बात को स्वीकार कर शिवलिंग को लेकर लंका के लिए चल दिया। चलते चलते एक जगह मार्ग में उसे लघुशंका लगी, तो वह उस शिवलिंग को एक अहीर के हाथ में थमाकर लघुशंका के लिए चला गया। उस अहीर को शिवलिंग का भार बहुत अधिक लगा और वह उससे संभाल ना सका। विवश होकर शिवलिंग को वहीं भूमि पर रख दिया। रावण जब लौट कर आया तब वह बहुत प्रयत्न करने के बाद भी उस शिवलिंग को वहाँ से किसी भी प्रकार से उठा नहीं सका। अंत में थककर उस पवित्र शिवलिंग पर वहीं पर अंगूठे का निशान बनाकर वहीं छोड़कर लंका वापस चला गया। उसके बाद ब्रह्मा, विष्णु आदि सभी देवताओं ने उस शिवलिंग का पूजन किया और वहाँ पर उसकी प्रतिष्ठा करके अपने धाम को लौट गए। यही ज्योतिर्लिंग श्री वैद्यनाथ के नाम से आज जाना जाता है। द्वादश ज्योतिर्लिंग स्तोत्र से श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का आपको हम श्लोक बताते हैं। पूर्वोत्तरे प्रज्वलिका निधाने सदा वसंतम गिरिजा समेतम सुरासुराराधित पाद पद्मम श्री वैद्यनाथम तम अहम नमामि। अर्थात इसका मतलब है पूर्वोत्तरे प्रज्वलिका निधाने, यानी कि जो पूर्वोत्तर दिशा में चिता भूमि के भीतर, वैद्यनाथ धाम के भीतर सदा ही गिरजा के साथ वास करते हैं। देवता और असुर सुरा असुर, देवता और असुर जिनके चरण कमलों की आराधना करते हैं, उन श्री वैद्यनाथ को मैं प्रणाम करती हूँ। इस श्लोक की, इस ज्योतिर्लिंग की शास्त्र और लोक दोनों में बड़ी प्रसिद्धि है। इस श्लोक का जाप करने से सभी असाध्य रोग शांत हो जाते हैं और सबकी हर तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। बोलो बाबा वैद्यनाथ की जय। सावन के महीने में आपको हमारे ये श्लोक कैसे लग रहे हैं, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।